और यूपी के आगरा से इस वक्त की बहुत बड़ी ख़वर सामने आ रही आगरा के गाउ में यूपी पुलिस के दरोगा की धुनाई की गई है दरोगा संदीग कुमार को ग्रामीलों ने जमकर यहाँ पर पीटा है गाउ में इश्क बाजी करने के लिए जाय करते थे दरोग और गाउबालों की नजर उन पर पिछले लंबे वक्त से थी दरोगा को ग्रामीलों ने खंबे से बांध कर रखा और उनकी धुनाई कर दी रात को चोरी छिपे घर में गए ते दरोगा जिसके बाद गाउबाले बहां पहुंच गए और दरोगा को अपत्ती जनक हालत में रंगे हाथों पकड़ लिया गया मामले में पुलिस कमिशनर है फिलाल दरोगा को सस्पेंड कर दिया है आगरा के बरहट थाने का यह पूरा मामला बताया जा रहा है और यही पर त्यानाथ है दरोगा संदीप दरोगा से मार्पीट करने वाले ग्रामीर यूगों को पर भी अ गाउ में इश्क वाजी करने के लिए अकसर जाय करते दरोगा और ग्रामीर उने पहले भी चेतावनी दे चुके थे लेकिन अपनी वर्थी की रंग में वो इस तरह रंग चुके थे कि अपने गलत काम को भी नजर अंदाज कर रहे थे और दरोगा को आज ग्रामीरों ने बान दिया और उनकी धुनाई कर दी रात को चोरी चुपे घर में गई थे दरोगा जहां पर फिर ग्रामीरों ने चुपकर उन्हें देख लिया और आपत्ते जनक हालत में रंगे हातों दबोच लिया पूरा मामला अप सुर्खियों में आ गया है आगरा से लेकर लखनव पुलिस महकमे की और इस दरोगा की चर्चा हो रही और इसी को देखते हुए पुलिस कमिशनर ने दरोगा को सस्पेंड कर गया है वीडियो वाइरल हो गया है इस दोरान का और वीडियो लगातार सोसल मीडिया पर तैर रहा है वीडियो को हम आपको नहीं दिखा सकते लेकि ये जाच बैठा दी है इस वक्त के बड़ी अपडेट है उत्तर प्रदेश की ताज नगरी आगरा से जहां पर आगरा के गाओ में यूपी पुलिस के दरोगा की धुनाई की गई दरोगा संदीप कुमार को गाओ बालों ने जम कर धुनाए गाओ में इश्क बाजी करने के ल मामले में पुलिस कमेशनर ने फिलाल दरोगा को सस्पेंड कर दिया है आगरा के बरहट खाने का ये पुरा मामला है और दरोगा के साथ इस तरह से मार पीट करने बाले ग्रामीर यूपकों पर भी पुलिस ने कारवाई की है और इन यूपकों को गिरफतार कर दिया गया औ के खिलाफ मुकदमा दर्श किया जा रहा है